दोस्तों आज मेरे पास है Micromax in 2b और ये पता होगा आपको मेड इन इंडिया है, इंडिया की ब्रांड है, तो काफ़ी तगड़ा मोबाइल देखने को मिलता है और काफ़ी अच्छे अच्छे Hidden Features भी मैं इसके बताने वाला हूं, जिससे आपका जो मोबाइल का चलाने का तरीका है काफ़ी ज़्यादा बदल जाएगा, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। तो ये Hidden Features अगर समझने हैं आपको अच्छी तरह से तो वीडियो को एंड तक ध्यान से देखते रहना। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको कुछ मज़ेदार Hidden Features बताता हूँ। इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ पे देख पा रहे होंगे इंटेलिजेंट असिस्टेंट्स, मतलब नाम ही इंटेलिजेंट है तो फीचर्स भी इंटेलिजेंट ही मिलने वाले हैं। तो इसके अंदर क्या होगा आप देख सकते हो, स्वाइप फिंगरप्रिंट फॉर नोटिफिकेशन, यानी कि जब आप इसको ऑन कर लेते हो, ये देखिए मैंने इसको ऑन कर लिया। अब जब हम इसके जो फिंगरप्रिंट है इसको ऐसे करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन बार आ चुका है। ये देखिए जब भी आप ऐसे करोगे नोटिफिकेशन आ जाएगा, मतलब आपको ऊपर से ऐसे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर आपके लिए आसान है तो आप इसको ऑन कर सकते हो। और यहाँ पर और भी काफ़ी सारी चीज़ें मिलती है अच्छी अच्छी, आपको दिखाता हूँ मैं, जैसे कि क्विकली ओपन कैमरा, इसको जब हम ऑन करते हैं और यहाँ पर इसको ऑन करते हैं तो ये देखिए आपको यहाँ पर क्या करना है, ये आपका अभी पावर ऑफ है तो आपको डबल टैप करके रखना है यहाँ पर। ये देखिए कैमरा ओपन हो चुका है, मतलब इसके ऊपर आप वॉल्यूम अप बटन पर डबल टैप करोगे तो आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। तो आपको आसानी चाहिए यार कैमरा वगैरह जब भी आपको ओपन करना वगैरह है तो यहाँ पर डबल टैप कर दीजिए, यहाँ पे ओपन हो जाएगा, पर इसको एक बार ऑन करना पड़ेगा। तो चलिए और मैं दिखाता हूँ आपको काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें। और ये देखिए लिफ्ट टू चेक, यहाँ पे देखिए इसको मैं कैसे करके दिखाता हूँ आपको। जैसे अभी आपका फ़ोन ऑफ है तो ये देखिए ऑन हो चुका है, मतलब कि आप ऐसे मोबाइल को हिलाओगे तो आपका यहाँ पे आप नोटिफिकेशन वगैरह देख सकते हो, टाइम वगैरह देखना चाहते हो तो बस आपको ऐसे मोबाइल को फ्लिप करना है, तो आप इसको ऑफ या ऑन कर सकते हो। और यहाँ पर बैक जाए तो ये देखिए फिंगरप्रिंट फंक्शन, यानी कि जो फिंगरप्रिंट है ना आपके काफ़ी ज़्यादा यूज़ होगा, काफ़ी ज़्यादा काम में आएगा। मतलब आपको, आप इसको कैसे भी एडजस्ट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर अगर ऑन करते हैं टेक अ फोटो और वीडियो, यानी कि आप इसको ऑन कर लेते हो। अब आप कोई भी फोटो या वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो आपको ये बटन क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे जब हम क्लिक वाला बटन क्लिक करते हैं, यहाँ पे आप फिंगरप्रिंट पर क्लिक करोगे तो आपका जो वीडियो या फोटो वगैरह रिकॉर्ड हो जाएगा। और यहाँ पे आपको स्क्रीन कैप्चर करना है, यानी कि स्क्रीनशॉट लेना है, तो यहाँ पर भी आप इसको ऐसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर स्क्रीनशॉट हो जाएगा अगर इसको ऑन कर लेते हो। यानी एक बार दिखाता हूँ मैं आपको। इसके लिए दोस्तों आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है स्क्रीनशॉट के ऊपर, फिर आपका स्क्रीनशॉट हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, ऐसे लॉन्ग प्रेस करके रखना है आपको, और ये देखिए स्क्रीनशॉट हो चुका है। एक बार और दिखाता हूँ मैं आपको, ये देखिए आप इसे इसके ऊपर प्रेस करके रखोगे तो स्क्रीनशॉट हो जाएगा। इसको भी आप ऑन कर सकते हो। और ये देखिए long press fingerprint sensor to go to home screen, जैसे कि हमें होम स्क्रीन पे जाना है तो देखिए मैंने लॉन्ग प्रेस करके रखा, अभी होम स्क्रीन पे चले जाएंगे हम।
ये देखिए होम स्क्रीन पे आ चुके हैं। तो आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। एक बार के लिए आपको थोड़ा सा अलग लगेगा, यूनिक सा लगेगा, पर जब आपकी आदत हो जाएगी फिर आपका मोबाइल को चलाने का तरीका है काफ़ी आसान सा हो जाएगा। और अगर हम बैक जाए तो यहाँ पे और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे देख सकते हो आप थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट ले सकते हो। जैसे कि आपने अभी स्क्रीनशॉट यहाँ पे पावर बटन या वॉल्यूम डाउन से लेते होंगे, पर आप थ्री फिंगर से भी ऐसे स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये देख पा रहे होंगे आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है, तो आप आसानी से ऐसे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। और अगर आप इसको ऑन या ऑफ करना चाहते हो, स्क्रीनशॉट थ्री फिंगर से नहीं लेना है तो इसको ऑफ भी कर सकते हो। और ये देख पा रहे होंगे फ्लिप टू म्यूट, इसको जब ऑन करते हो, जैसे ही आपके कोई कॉल आता है, अगर ये ऑन रहता है तो अगर आप ऑफिस वगैरह में काम करते रहते हो तो आपके कोई कॉल आता है तो आप इसको ऐसे रख दोगे तो आपका जो मोबाइल है साइलेंट पे चला जाएगा, यानी कि वो जो कॉल है म्यूट हो जाएगी, कॉल कटेगी नहीं। और ये देख पा रहे होंगे इजी आंसर का ऑप्शन मिलता है इसी के नीचे। तो इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ। आप इसको अगर ऑन करते हो तो जब भी आपके कोई कॉल आएगी और आप इसको मोबाइल को आपके कान के पास में लेके जाओगे, यानी कि आपके कान के पास में लेके जाओगे तो ऑटोमेटिक कॉल उठ जाएगी, आपको कॉल वगैरह उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिक उठ जाएगी। और इन सब के नीचे आप देख पा रहे होंगे टॉगल फ्लैश लाइट, यानी कि यहाँ पे क्या होगा, आपका मोबाइल ऑफ है और अगर इसको आप ऑन करते हो तो मैं दिखाता हूँ आपको, जैसे कि ऑफ है, अब आप इसको प्रेस करके रखोगे तो ये देखिए फ्लैश लाइट ऑन हो चुकी है। तो आपको कहीं अर्जेंट में फ्लैश लाइट वगैरह ऑन करना रहता है तो आप इसको ऐसे कर सकते हो। तो यहाँ से इसको ऑन करना होगा एक बार। और अगर आप चाहते हो कि यहाँ पे देखिए नीचे एक और सबसे अच्छी चीज़ दी गई है, आपने देखा होगा कि काफ़ी लोगों की जब भी कोई कॉल आता है तो उनकी जो फ्लैश लाइट है ऑटोमेटिक ऑन ऑफ होने लग जाती है। तो वो कैसे, वो यहाँ पे सबसे नीचे आप देख पा रहे होंगे flash blinking on incoming call. अगर आप इसको ऑन कर लेते हो तो आपके जब भी कॉल आएगी तो जो आपकी फ्लैश लाइट है ऑटोमेटिक ऑन ऑफ होने लग जाएगी। तो आप इसको भी ईजिली ऑन कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको एक और तगड़ी यहाँ पे ट्रिक बताता हूँ। जैसे कि आपने देखा होगा आपके जो भी नोटिफिकेशंस आते हैं आप यहाँ से क्लियर कर देते हो फिर वो चले जाते हैं, पर आप चाहते हो कि मेरे जितने भी नोटिफिकेशंस आए व्हाट्सअप, फेसबुक या जितने भी, तो आप उनको मतलब सेव रखना चाहते हो, आप चाहते हो मेरे पास उनकी पूरी हिस्ट्री रहे, हमें पूरा मतलब डिलीट नहीं करना, तो आप उसकी हिस्ट्री भी रख सकते हो। उसके लिए आप क्या करना है, आपको स्क्रीन के ऊपर ऐसे टैप करके रखना है और होम सेटिंग्स के अंदर जाना है। और ये सबसे ऊपर देख पा रहे होंगे नोटिफिकेशन डॉट्स, इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए और ये देखिए नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन मिलता है। अब आपको क्या करना है, इसको ऑन कर लेना है। अब आपके पास जो भी नोटिफिकेशन आएगा आप चाहे उसको क्लियर कर दो या कुछ भी कर दो, यहाँ पर आपकी हिस्ट्री रहेगी। तो यहाँ से क्या होगा, इजीली आपके पास पूरी हिस्ट्री रहेगी नोटिफिकेशन की, आपकी जो भी नोटिफिकेशन वगैरह आएगा तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा। तो इसको भी आप ऑन कर सकते हो। और यहाँ पर अगर बैक जाए तो ये देख पा रहे होंगे बबल्स का ऑप्शन मिलता है। तो यानी आपके जब भी कोई मैसेजेस वगैरह आते हैं तो यहाँ पे बबल्स वगैरह आते होंगे, आप चाहते हो कि यार वो स्क्रीन पर मतलब अच्छे नहीं लगते, तो आप यहाँ से इसको ऑफ भी कर सकते हो। अब आपके जो बबल्स वगैरह आते हैं मैसेजेस के, अब यहाँ से नहीं आएंगे। और अगर आपको ऐसे ही रखना है तो आप इसको ऑन भी रख सकते हो। और दोस्तों एक चीज़ और बताऊं मैं आपको, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये जो हमारे ऐप्स है इनके आइकन्स देख सकते हो आप, यहाँ पे गोल है, तो आप इनको भी चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर टैप करके रखना है, होम सेटिंग्स के अंदर जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हो चेंज आइकन शेप, इसके ऊपर जब क्लिक करते हो तो ये देखिए यहाँ पे टीयर ड्रॉप पे करता हूँ तो ये दिखाता हूँ मैं, ये देखिए कुछ इस तरह से चेंज हो चुके हैं। तो आप अपनी मर्जी से इनको एडजस्ट कर सकते हो जैसे भी चाहते हो, जैसे कि राउंडेड रेक्टेंगल, ये देखिए राउंडेड इसके अंदर हो चुके हैं, मतलब काफ़ी अलग यूनिक सा लगता है आपका मोबाइल। और अगर आपको वैसा का वैसा ही करना जैसे आपके थे तो यूज़ सिस्टम डिफ़ॉल्ट पे कर दीजिए, अब वैसे हो चुके हैं। तो जैसा भी आपको अच्छा लगता है इनको कस्टमाइज़ कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो नीचे के बटन्स दिए गए हैं आप देख पा रहे होंगे, आप चाहते हो कि इनको हाइड करना है, ये जो नीचे बटन्स हैं बैक वगैरह के, तो आप चाहते हो इनको हाइड करना है और पूरा आईफोन की तरह बनाना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सेटिंग्स के अंदर जाना है और यहाँ पे सबसे नीचे आना है और यहाँ पर देख पा रहे हो एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिलता है। इसके अंदर जाने के बाद नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर मैं दिखाता हूँ आपको सिस्टम नेविगेशन, इसके ऊपर क्लिक किया और यहाँ पर गेस्ट नेविगेशन पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे करने से क्या होगा दोस्तों, अब अगर आप बैक जाना चाहते हो तो इधर से करोगे तो बैक चला जाएगा, और यहाँ से आप अगर चाहते हो बैक आना है तो यहाँ से ऐसे करोगे तो आपको बैक आ जाएगा। ये देखिए इधर से बैक आ जाना है आपको, और अगर आपको पूरा बैक जाना है तो यहाँ से ऐसे करना है, पूरा बैक आ जाएगा। और रेसेंट्स ऐप्स देखने हैं तो यहाँ पे ऐसे करके रखना है, ये रेसेंट्स ऐप्स आ जाएंगे। ये देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छा यहाँ पे मज़ा आता है ऐसे अगर आप करते हो, इसको चलाते हो। और अगर आप इसको चेंज वगैरह करना चाहते हो, आप चाहते हो कि मुझे वापस चेंज करना है तो इसी के अंदर जाना है आपको, और यहाँ पर आपको वापस वहीं पर चले जाना है सिस्टम नेविगेशन पे, और यहाँ पे थ्री बटन्स पर क्लिक कर दीजिए। ये थ्री बटन्स आ चुके हैं, तो आप अपनी मर्जी से इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो, आपको जो भी अच्छा लगता है आप इसको कस्टमाइज़ कर लीजिए। तो यहाँ पे ये भी काफ़ी अच्छा है अगर आप इन बटन्स वगैरह को हाइड करना चाहते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको लास्ट इसका फीचर बताता हूं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि वीडियो ज़्यादा लंबी बने और आपको फालतू की चीज़ें बताई जाए। तो यहाँ पे लास्ट फीचर क्या है, इसके अंदर सेटिंग्स के अंदर जाना है और सेटिंग्स के अंदर आने के बाद सबसे नीचे देख पा रहे होंगे digital wellbeing and parental control. इसके अंदर क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे शो your data के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पे क्या होगा, आपका पूरा डाटा रहेगा, यानी कि आपने पूरे दिन में मोबाइल को कितना यूज़ किया है, क्या क्या यूज़ किया है, कितने नोटिफिकेशन आए हैं, कितनी बार अनलॉक किया है, पूरी डिटेल देखने को मिलती है। और यहाँ पे देखिए पाँच बार अनलॉक किया है, तो आप अपने मोबाइल में जाकर देख सकते हो आपने पूरे दिन में मोबाइल को कितनी बार अनलॉक किया है और कितने नोटिफिकेशन आए हैं। मैं गारंटी लेता हूं कि काफ़ी सारे नोटिफिकेशन आए होंगे। और यहां पर देखिए जब इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो ये भी बता देगा कि आपने क्या क्या यूज़ किया है, सेटिंग्स वगैरह, या आपने क्या यूज़ किया, आप जाकर देख सकते हो आप अपने मोबाइल को सबसे ज़्यादा किस चीज़ में यूज़ में लेते हो और पूरे दिन में कितना चलाते हो, पूरा एक महीने का आपका यहाँ पर डाटा रहता है। तो आप जाकर देख सकते हो कि आप अपने मोबाइल में इतना मतलब टाइम देते कहाँ पर हो इतना, तो आप जाकर देख सकते हो। ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है। और भी अगर आपको इसके फीचर्स जानने हैं छोटे मोटे तो और भी काफ़ी सारे hidden features हैं, पर आज के लिए बस इतना ही। अगर आपका Micromax in 2b से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, मैं आपका रिप्लाई देने के लिए तैयार हूं। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, और अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए। मिलते हैं ऐसे किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।